नमस्कार, मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूं। संत श्री गोस्वामी तुलसीदास द्वारा रचित Sri Ramcharit Manas के पंचम सोपान Sundarkand से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। सबसे पहले अब विभीषण की बात सुनकर लगभग राम समुंदर से प्रार्थना करने आरंभ कर दिया और इसी बीच में क्या हुआ, जो जो रावण के द्वारा भेजे गए दूत आए हैं वे भी श्री राम जी के शरणागत वत्सलता से बहुत प्रसन्न हो गए हैं। आगे क्या हुआ, तुलसीदास जी के शब्दों में पहले पद देखेंगे, पद पद की पद की व्याख्या भी हम देखेंगे। प्रगट बखानहिं राम सुभाऊ, अति सप्रेम गा बिसरि दुराऊ। रिपु के दूत कपिन्ह तब जाने, सकल बाँधि कपीस पहि आने। कह सुग्रीव सुनहु सब बानर, अंग भंग कर पटवह निसिचर। सुनि सुग्रीव बचन कपि धाये, बांदी कटक चहु पास फिराए। बहु प्रकार मारन कपि लागे, दीन पुकारत तदपि न त्यागे। जो हमार हर नासा काना, तेहि कोसलाधीस कै आना। <clears throat> सुनि लक्ष्मण सब निकट बुलाए, दया लागी हसि तुरत छुड़ाए। रावण कर दीजहु यह पाती, लक्ष्मण बचन बाच कुल गाती। कहेव मुखागर मूढ़ सन, मम संदेश उदार। सीता देई मिलहु <clears throat> ना ता आवा काल तुम्हार। देखिए अब लक्ष्मण जी क्या किया है। अब इस बीच में क्या हुआ, <clears throat> रावण के द्वारा जो दूत भेजे गए थे वे लोग कपट रूप में, मतलब वानर वेश धारण करके आए हैं और प्रभु श्री रामचंद्र जी की शरणागत वत्सलता, भक्तों के प्रति श्री रामचंद्र प्रभु की दयालुता आदि से इतने प्रसन्न हो गए हैं, वे भी बिल्कुल भगवान श्री राम के गुणगान करने लगे हैं। देखिए, प्रगट बखानहिं राम सुभाऊ, अति सप्रेम घा बिसरि दुराऊ। रिपु के दूत कपिन्ह तब जाने, सकल बांध कपीस पहि आने। फिर वे प्रकट रूप में भी अत्यंत प्रेम के साथ श्री राम जी के स्वभाव की बड़ाई करने लगे। तब उन्हें क्या हुआ, जो दुराव मतलब कपट वेश भूल गए हैं। तो अब वानरों ने जाना कि ये शत्रु के दूत हैं और वे उन सबको बांध कर सुग्रीव के पास ले आए हैं। कह सुग्रीव सुनहु सब बानर, अंग भंग कर पटवह निशिचर। सुनि सुग्रीव बचन कपि धाये, बांधी कटक चहु पास फिराये। <clears throat> सुग्रीव ने कहा, हे वानर, सारे वानर सुनिए, राक्षसों के अंग भंग करके भेज दो। सुग्रीव के वचन सुनकर, क्योंकि राजा तो आदेश दे दिया है, सुनकर वानर दौड़े, दूतों को बांधकर उन्होंने सेना के चारों ओर घुमाए। ऐसे घुमाए, देखिए, बहु प्रकार मारन कपिलागे, दीन पुकारत तदपि न त्यागे। जो हमार <clears throat> हर नासा काना, ते ही कोसलाधीश कई आना। देखिए, वो अभी राम के भक्त बन गए। वानर उन्हें बहुत तरह से मारने लगे, वे दीन होकर पुकारते थे, फिर भी वानरों ने उन्हें नहीं छोड़ा, क्योंकि वो अपने शत्रु मानकर मारने लगा। तब देखिए, तब दूतों ने पुकार कर कहा जोर से, जो हमारे, देखिए, जो हमार हर नासा काना ते ही कोसलाधीश कई आना। जो हमारे नाक कान कटेगा उसे कोसलाधीश प्रभु श्री रामचंद्र जी की सौगंध है। देखिए, अब इसके बाद बिल्कुल वातावरण परिवर्तित हो गए। सुनि लक्ष्मण सब निकट बोलाई, दया लागी हंसी तुरंत छोड़ाई। रावण कर दीजहु यह पाती, लक्ष्मण बचन बाच कुल गाती। यह सुनकर लक्ष्मण जी ने सबको निकट बुलाया, अरे भाई रुको। उन्हें बड़ी दया लगी, इससे हंसकर उन्होंने राक्षसों को तुरंत ही छुड़ा दिया, क्योंकि अब प्रभु श्री रामचंद्र जी के सौगंध लिए तो क्या होता है, कुछ नहीं, अब छोड़ दीजिए। और उनसे कहा, रावण के हाथ में ये चिट्ठी देना, ये पत्र दे दो और कहना, हे कुलघातक, लक्ष्मण के शब्द संदेश जो आए हैं इसको बांचो, मतलब पढ़ो। कहे हु मुखागर मूढ़ सन मम संदेश उदार।
सीता देई मिलहु ना ता आवा काल तुम्हार। देखिए फिर उस मूर्ख से जबानी यह मेरा उदार कृपा से भरा हुआ संदेश भी कहना। क्या संदेश देना है? सीता देई मिलहु नाता आवा काल तुम्हार। अगर आप सीता जी को देखकर उनसे मतलब प्रभु श्री रामचंद्र जी से मिलना, कैसे? सीता जी को वापस करके मिलो, नहीं तो तुम्हारा काल आ ही गया समझ लो। इस पद की व्याख्या और एक बार मैं संक्षेप में बताना चाहता हूँ। देखिए, जो प्रकट रूप में जो दूत हैं वे भक्ति भाव से इतना ओतप्रोत हो गए हैं कि वे प्रकट रूप में भी श्री राम जी के स्वभाव का अत्यंत प्रेम पूर्वक गुणगान करते हैं, लेकिन वे भूल गए हैं कि हम वानर रूप में हैं, बोले वो राक्षस हो गए। तब वानरों को मालूम हुआ कि ये शत्रु के दूत है और वे उन सबको बांधकर सुग्रीव के पास ले आए। तो सुग्रीव ने कहा, हे सब वानरों सुनो, राक्षसों के अंग भंग करके वापस भेज दो, क्योंकि दूत है, मारना उचित नहीं है। सुग्रीव के वचन मतलब आदेश सुनते ही वानर दौड़े, दूतों को बांध कर उन्हें सेना के चारों ओर घुमाया और ऐसे किया। देखिए <clears throat> बहुत तरह से वानर उन्हें मारने लगे। उन दीनों के पुकारने पर भी वानरों ने उन्हें नहीं छोड़ा। तब रावण के दूतों ने पुकार कर देखिए कहीं कुछ भी करें ये सुना नहीं। जैसे हम इसको देखते ही जब जैसे हनुमान जी को बांधते हैं, लेकिन हनुमान जी को बांधना कहाँ संभव है, लेकिन खुद हनुमान जी ऐसे जो ना ब्रह्मास्त्र फेंके तो वो तुरंत स्वीकार कर लिया। लेकिन वहाँ छोटे छोटे राक्षस हनुमान को मारते रहते हैं, उनको मालूम नहीं कि हनुमान जी की क्या शक्ति है। <clears throat> अब इसकी प्रतिक्रिया यहाँ हो रहे हैं। देखिए अब मारने से अब वानर बहुत डर गए हैं। अब क्या कहा देखिए, हमारे नाक कान काटेगा तो कौशलाधीश रघुना रघुवंश शिरोमणि प्रभु श्री रामचंद्र जी की आना मतलब सौगंध है। देखिए तब ये सुनते ही लक्ष्मण जी ने सबको अपने पास बुलाया। उन्हें बड़ी दया आई, जिसने हंसते हुए उन राक्षसों को, क्योंकि प्रभु श्री रामचंद्र जी के शरण में आए तो और क्या चाहिए, इसलिए तुरंत उनको छुड़ा दिया और रावण के हाथ में यह पत्र दे दो बोल के बता दिया। और ये भी कहा, हे कुलनाशक, लक्षण के लक्ष्मण के द्वारा जो भेजा गया जो ये पत्र कम से कम पढ़ो। क्यों पढ़ना है अब आगे बताते हैं। देखिए और अंत में कहते हैं, कहेव मुकागर मूड सन मम संदेश उदार, सीता देई मिलहु ना ता आवा काल तुम्हार। उनके दो ऑप्शन दिए हैं। <laughs> देखो उस मूर्ख रावण को ये मेरी शब्दों को बता दो, ये मेरा जुबानी, मेरा यह उदार संदेश कहना, क्योंकि मैं बहुत और एक मौका दे दिया है, लेकिन बहुत ध्यान से उनको खुल तक बताते हैं कि तुम सीता देई मिलहो ना ता आवा काल तुम्हारा। एक तो आपके लिए दो ऑप्शन है, यदि आपको बचना चाहे तो क्या करना है, अत्यंत सम्मान पूर्वक माँ जानकी माँ को ले आके प्रभु श्री रामचंद्र जी को देकर श्री रामचंद्र जी के शरण में आओ, नहीं है तो ये समझ लो तुम्हारा काल आ गया है। देखिए अब लक्ष्मण जी हम सब जाए, इसके पहले भी समुंदर की बात आए तो हमने जब मैंने बताया था, क्योंकि लक्ष्मण आदिशेष का अवतार है, इसीलिए थोड़ा क्रोधित स्वभाव, क्रोधित नहीं, उनको प्रभु को कष्ट नहीं देना चाहते, क्यों प्रभु क्यों युद्ध करे, क्योंकि फटाफट, क्योंकि अगर उनको मौका दी तो वो मारने के लिए तैयार हो जाते, मतलब इसलिए फटाफट जल्दी जल्दी काम करके वैकुंठ पहुंचना चाहते हैं। यहाँ इसके बावजूद भी प्रभु इतने दयालु है कि प्रभु के शरण में आओ बोल के लक्ष्मण ने और एक बार उनको मौका दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद।